नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शबी को बता दे कि शंकत मोचन हरुमान जी ने उठा लिया है गदा अब आपके जीवन काल के शारी दुखों का शारी विपत्तियों का शारी प्रिशानियों का जो कि दोस्तों आपके जुनकाल में लगातार चल रही हैं पिछले कई वर्षों से आपका पीछा नहीं छोड़ रहे हैं आप बहुत ज़्यादा परिशान होगे हर एक उपाय करवा लिए जोन काल में आप बहुत यदा था कहार गए लेकिन दोस्तों शंकटों की निदान महाबली हर्मान जी एक बार आवश्य कर और लगी दोसुं आपकी महनत का फल आपकी भक्ति का फल्क है यह देने वाले बला जी कि किरपा अपशभी को प्राप्थ हो चूकी है जी दोसों आने वाले चार से पांच दुनों के अंदर दोस्तों आप शुबी की जुनकाल में अच्छानक शेव बहुत बड़ा चमतकार होगा दोस्तों बाला जी पर यकीन किजिए आप शुबी को बता दें कि जुनकाल में यूँ ही आपकी परिशानियां चुटक्यों में खत्म होती रहेंगी दोस्तों आप शुबी को बता दें कि आपके जुनकाल में पिछले शुमेशे ही इतनी परिशानियां चल रही है कि दोस्तों आप कुछ कह नहीं शकते उनके बारे में किसी को शुना भी नहीं शकते कि हमारी जुनकाल में यह परिशानिय चलती है कि दोस्तों शमाज की लोग बाहर के लोग आपका मज़ा भी उड़ा देते हैं, आपको हमेशा खिल्या उड़ाने में लगते हैं, इसलिवे दुखों को अपने दर्द को अंदर ही दबा कर रखते हैं, वर दोसुक्र शबी बातों के लिएकर आप बालाजी महराज शुरे प्रातना करते हैं, कि हे पता होता है कि कौन सा कारे हमें कब देना है जे दोसों और यश्मी भी आपके एक्षाएं पूरी होने वाली है जिवनकाल की जो भी परिशानियां है जो भी लगतार चल रही है दोसों जिन से आप बहुत ज़्यादा परिशान थे सबसे बड़ी और महत्पुन बातिया है कि जो लोग आपको पिछले शमी परिशान करते थे दोतों जिने लोगों के चलती आप बहुत ज्यदा मुश्किलों का शामना किये हैं जिनके लिए आप रोए हैं दोस्तों वे शबी भी बताए हैं विपले दिनर जी वाली लोग भी परते हैं दोस्तों शबी आपको अब मुक्ति की प्राप्ति होगी उनकाल में आपके बहुत ही बड़े महत्पुन बदलाव आने वाली चार दिरों के इंदर आपको देखने को मिलेंगे जिया दोस्तों बशबाला जी महराज पर एकिन के जिए उनके भक्ती भाव पर ध्य दोस्तों आपको बहुत यदा अपने बॉड़ी में प्रोब्लम हुआ है जिस प्रकार के खाने आपके नहीं पस रहे थे दोस्तों चाहकर भी आप चाहते थे कि आप श्वस्त रहें लेकिन दोस्तों शमीश में पर आपको बीमारियों का श्रमना भी करना पड़ा है जिए गाल में आप बहुत यदा प्रिशान हो गई थे वह मैं लेकिन दोस्तों आप शेपी को बताया है कि वह में आपको रक्षा किया है और याश में भी बाला जी है जो कि आने वाले चार दिनों के अंदर आप शेपी की जुनकाल में बहुत इबड़ा चमदकार करेगा बशरत दोस्तों बाला जी पर आप निरंतर बिश्वास करते रहें उनकी पूजा रसना करते रहें और शक्चे मन से कमेंट बॉक्स में जय हो बाला जी महराज जरूर लिखेगा आपकी अरजी शुर्कार होगी बाला जी महराज परशन होंगी तो आज दोस्तों आगे वीडियो में बात करते हैं कि आने वाले चार दिनों के इनदर बगवान हनुमान के श्रीपाश याब कि ज्यूंकाल में कॉन-Kउन में बड़ी बढ़ी बदला होने वाले हैं और दोस्तों ध्याण रखने वाली बात है कि याने वाले चार दिनों कह अंदर आपको को कौनशी गलटिया न कुछी डोब्य बात करेंगे कि आने वाले चार दिनों के इंदर वीगरश की के बदलती चाल उगी आपके जूनकाल में आपके घर की महौल में पारूजन में आर्ति शिती श्वास केरियर में शुवी में कौन-कौनशी बड़े शुदार करने वाले हैं, कौनशी विशेश बातों का ध्यान रखना होगा, शाती सबसे महत्पून बात आने वाले चार्टरों में आपको कौनशी उपाय को करना है, ताकि भगवान हनुवान जी का काम देने में भी आप शक्चम रहेंगे, प्रकृति आपका शाथ भी दे रहा है, आपको पता दें कि आपके रुकेवे कारियों को पूरा करने के लिए आप पूरी मेहनत लगा दें, इनसे दोस्तों आप अच्छी काम्याबी यश्मे हाचिल भी कर पाएंगे, इसके साथ दोस्तों यश्मे कर आपकी शावधनी को लकर बात करें, तो दोस्तों किसी दोस्त के साथ तक्रार हो शक्ती है, अपने शोभाव पर यश्मे आप नियंतर रखे, कभी-कभी दोसरों पर अधिकार जमन आपके लिए भी मुश्किलें बढ़ात देता है, बात्चित करते श् समंदी, कारिये जो है यश्मे दिखी दी रखें, यह आपके लिए उत्म होगे, इसको प्राहत दोस्तों यश्मे आपके लिए समयोगे, आपको बता दें की दोस्तों, काम के परती आपकी निश्टा भी श्मे बेढ़ेगी, जिसके वज़से बढ़ों की मर्जी आप पर ब जीवन को बैतरी बनाने की सोच भीजार को वास्तों गता कारूप देने के लिए अर्तमान में रहने की आपको आउश्रकता होंगी, इसको प्राहत दोस्तों यह श्मे आपके लिए समयोगे आपको बता दें की दोस्तों काम की दिख्ता तो आपके उपर रहेगी, जारीत करने का शमय होगा, आपको अपने व्यक्तितु में भी निखार देखने को यह मिल सकता है, चचरे भाई बेहनों से किसी वज़ा से समदों में खटा सा सकती है, प्रन्तु दोस्तों रिजदों को इसमें मजबूत रखने में आपका प्रयाश सफल भी रहेगा, लक्ष को अपने आलश के वज़े से प्रापनो कर पाना, इनके वज़े से खुद की प्रती चिर्चिरा आपकी बढ़ सकती है, दोस्तों आपका प्रता गुष्णा नुक्षान का कारण हो सकता है, खुद के प्रती अधिक कठोर वाईवार ना रखते हुए, अपने लक्ष लिए यह आपके लिए नुक्षान धायक शाविद होंगी, और इसको प्राण दोस्ते याश्मेट, आपके लिए श्मेट से चली आरे चिंता का याश्मेट समधान मिलने शी, आपकी मांशिक ठकान मिटेगी, मांशिक सामती आपको मिलेगी, आपको बता दे, कि आप अपन तदा अपने काम के प्रती ही आप ध्यान को केंदर रखें, यह आपके लिए बहतर होंगे, कभी-कभी आपके विचारों में जो है संक्रिता हावी हो सकता है, इसलिए दोस्तों इसमें आत्म अवलोकां दवारा अपने इसी कमी को दूर करने का प्रयाश करें, यह आपके ल अले यह अच्यल नो बने रहेंगे, फिर भी दोस्तों आप खुद का ही नुक्सान कर रहे हैं, आपको बता दे कि दूसरों को खुश करने की कोशिच क्या आपको खुश से रख सकती है, या फिर खुश रख रही है, इस बात को जानने की यश्में आपको कोशिच करें, इस दोस्तों आपका आने वाला शुश्व होगा बहुती मजबुत सुम्य होगा यह संबर कापके लिए nadhika कारक साविद होगा या फिर उन्रतिका नए उमार्ग यश में यह खोल सकते हैं आपको बता दें कि दोस्तों कोई पैतरिक शम्मति शम्मति मसला भी हलोने की शमावना बन रही है इसके साथी दोस्ते यश्मी अपनी जुनाओं को पूरी तरह सोच विजार करके ही किरौनित करें जल्द बाजी में करने से दिक्कत आशकती है इस बात का आपको यश्मी ध्यान रखना चाहिए विद्यारतियों और आप लक्ष से बटक सकते हैं लेंद शम्मति कारियों को भी आप यश्मी टाल दें ये आपके लिए बहतर होंगे और इसको प्रांदों से यश्मे आपके लिए समयोंगे आपको बता दे कि शुरुआत में कुछ ना कुछ नाराजी बनी रहेगी फिर भी दोस्तों अपने बटकना नहीं है इस बात का ध्यान रखें अपने लक्ष को पूरा करने के लिए आपको यश्म में अधिक महनत करने की आपशकता होंगी कापी कोशिजों के बात भी जियों में प्रगती ना देख पाना आपको केवल अपनी दायोग शावित हो रहा है और दोस्तों लोगो के लिए अर्थात आपके वहिशाय की तो यह श्मी कारी चितर में किसी विश्च व्यक्ति की मदद आपकी तरक्य के लिए वायदय मंस्वाइद होगी विध्यार्थी लोग अपनी नोकरिश मंदी विवागय परिच्छा में पूरी तरह महनत करें यह जो समय है आपके होईतित होगा और इसको प्रांद दोस्तों यह श्मीघर आपकी श्वास यानी सिहत को लिकर बात करें तो दोस्तों तो आचा शमंदी कोई अलर्जी की असंगा है अधिक सर्दी या खुले वातरण में जाने से पहले अपने पचाओ का पूरा ध्यान रखें दोस्तों यह कि श्माइब बैतर सावित होंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं कि आने वाले चार दिनों में आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों तुरूबागी को शोवभाग में बदलने के यह उपाय है महाबली बाला जी का यह उपाय है जो कि आप शिवी के जुनकाल में बहुत ही कामगर कारगर शीद होंगी आप इने बहुत यदा सर्धाश किजिए गया ध्यान सुनिएगा तो आप दोस्तों बात करते हीं दोस्तों आप शुभी को बता दें कि किशी भी दिन मंगलवार को शनिवार को बंदरों को या फिर फकीर को गुर्ट तथा चना देना है दोस्तों इसे शुभागी प्राप्ती होगी एदि आपका वैपार ठीक तरशी नहीं चल रहा है तो बुदवार के दिन एक तोता पिंजरे शहीत खरीत कर लाएं तोते को आजात कर दें तोता जितनी दूर तक उड़ जाएगा आपका वैपार उतना ही तेजी से चलेगा उ बीद होगी अदोरा ही आका पाने कर देपkeln बुयाा कर देजी बंका रmos दोता है तोता उना है तोतो ही जुद़ा ही त Allowterm